दोस्तों बात करें OnePlus 9 Series के बारे में, जी हाँ, ये सीरीज अब लीक हो रही है और इस लेवल पे पहुंच चुकी है कि इसका जो लॉन्च है वो काफी ज्यादा जल्दी हो सकता है। और देखा जाए रिसेंट लीक से लग रहा है कि काफी कमाल की चीजें देखने को मिल रही हैं। इवन बात करें डेव टू डी की, और काफी पॉपुलर यूट्यूबर है वेस्ट के, और उन्होंने तो पूरे फोन का डिजाइन और इन हैंड फोन को भी लीक कर दिया है। देखते हैं क्या रहता है इसके अंदर, क्या चीजें देखने को मिल रही, क्या कहानी रहती है, सब कुछ बात करने वाले इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो सबसे पहले OnePlus 9 Series के बारे में बात करूँ ना, इस बार 9 सीरीज में आपको तीन फोन देखने को मिलेंगे। एक 9e होगा, एक 9 होगा और एक 9 Pro होगा। 9e एक फ़ोन है जो कि लीक हुआ था, जिसके बारे में बताया गया था ये सस्ता फ़ोन हो सकता है, चालीस हज़ार से नीचे शायद इसकी कीमत हो सकती है, और इसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन 870 देखने को मिल सकता है। काफ़ी कमाल का फ़ोन होने वाला है। लेकिन जो 9 और 9 Pro है ना, वो भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग होंगे। जैसे OnePlus 9 के अंदर आपको 6.5 इंच का डिस्प्ले होगा, ये फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन होगा, लेकिन 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। वहीं 9 Pro में 6.7 इंच का डिस्प्ले, कर्व डिस्प्ले होगा इस बार, और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 120 हर्ट्ज का refresh rate display, quad H D plus resolution. वहीं बात करें तो इस बार जो OnePlus के फोन्स के अंदर जो काफी कमाल की चीज होने वाली है ना, वो हो सकती है उनका कैमरा, क्योंकि कैमरा के अंदर ये लोग काफी ज्यादा काम कर रहे हैं। और जो लीक्स निकल के आए उससे काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन पता चलती है कि 48 मेगापिक्सल का एक प्राइमरी कैमरा होगा, ये I am x का 689 सेंसर होगा, अल्ट्रा वाइड में भी 48 मेगापिक्सल का सेंसर यूज करेंगे ये, और सो और यहाँ पे शायद से आपको 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस देखने को मिल जाए, लेकिन ये OnePlus 9 होगा। जो OnePlus 9 Pro होगा वहां पे लोग पार्टनरशिप करने वाले hassleblad के साथ। hassleblad एक स्वीडिश कंपनी है जो कि कैमरा बनाती है और बहुत ही popular medium format high end cameras बनाती है। प्रीवियसली hassleblad ने पार्टनरशिप करी थी मोटोरोला के साथ, और एक मोटोबॉट में एक जूम लेंस के साथ एक उन्होंने एक स्पेशल मॉड बनाया था। वो चीज़ इतनी ज़्यादा अच्छी चली नहीं थी, क्वालिटी उसमें इतनी अच्छी देखने को मिलती नहीं थी, लेकिन अब लग रहा है कि यहाँ पे अगर hassleblad की टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट की गई है तो कहानी कुछ भी हो सकती है। जैसे वीवो कार्ल ज़ीस के साथ पार्टनरशिप कर रही है, यहाँ पे हुआवे पहले लाइका के साथ करती थी। तो देखते हैं कि आने वाले समय में ये जो hassleblad के साथ पार्टनरशिप है इसमें आउटपुट क्या निकलता है। वैसे बात करें 9 Pro में भी 48 मेगापिक्सल का इमेज सेंसर देखने को मिलेगा। इसके साथ ही आपको दूसरी चीजें भी देखने को मिल सकती है, जैसे 3.3x का जूम देखने को मिल सकता है। जी हाँ, इसके साथ ही एक टिल्ट मोड भी देखने को मिला है, जहां पे देखते हैं किस तरीके से काम करते हैं, यानी कि टिल्ट शिफ्ट मोड है। ये कुछ चीजें हैं जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी, और क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा आपको OnePlus 9 Pro के अंदर। कोई पेरिस्कोप जूम नहीं आने वाला है, लेकिन हाँ चीजें काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएंगी। तो देखा है तो कैमरे के हार्डवेयर के बारे में इंफॉर्मेशन है, लेकिन भाई ये जो दोनों फोन है ना, स्नैपड्रैगन 888 के ऊपर चलेंगे, 5G देखने को मिलेगा। जो OnePlus 9 Pro होगा उसमें आईपी रेटिंग होगी और 45 वॉट की वायरलेस चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। और हाँ, 9 और 9 Pro दोनों के अंदर आपको 65 वॉट की जो वायर्ड वॉप चार्जिंग होती है ना, वो भी देखने को मिलेगी। काफी कमाल की चीज़ है। इसके साथ ही out of the box Android 11 के साथ नया वाला ऑक्सीजन ओएस देखने को मिलेगा। जी हाँ, ये बातें हो जाती हैं। और इस बार भी तीनों ही फोन के अंदर आपको होल पंच डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अंडर डिस्प्ले कैमरा अभी भी नहीं आने वाला है। वहीं जो OnePlus 9e है वहां पे फुल एच डी 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं और उसके अंदर भी हो सकता है शायद 65 वॉट की चार्जिंग देखने को मिल जाए। ये भी काफी कमाल की चीज़ होगी अगर ऐसा होता है तो। लेकिन फिलहाल के लिए जो लीक जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको दे रहा हूँ, so take it with a pinch of salt. वही बात कर रैम स्टोरेज के मामले में, यहाँ पे आपको L P D D R five RAM और U F S three point one storage देखने को मिलेगी। अब इसका मतलब यह कि वन ट्वेंटी एट जी बी और टू फिफ्टी सिक्स जी बी के स्टोरेज वर्जन होंगे और एट जी बी ट्वेल्व जी बी देखने को मिलेगी। 9 Pro के अंदर जो लीक आता है वहां पे आपको eleven G B two fifty six G B देखने को मिलता है, लेकिन शायद आपको ट्वेल्व जी बी रैम देखने को मिल जाए, कुछ इस टाइप की बातें हो सकती हैं। और एक रिपोर्ट से भी पता चलता है कि जो नया सोनी का 50 मेगापिक्सल का इमेज सेंसर है उससे 9 Pro के लिए एक्सक्लूसिवली रिजर्व करके रखा जाए। ये भी कुछ कहानी जो आपको देखने को मिल सकती है। इसके साथ ही पीछे और आगे की तरफ आपको ग्लॉस डिजाइन देखने को मिलेगा। ये ग्लॉसी डिजाइन होने वाला है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का भी यहाँ पे यूज आपको देखने को मिल सकता है। एम ई एम सी टेक्नोलॉजी जो आपको देखने को मिलेगी OnePlus 9 Pro के अंदर, ये शायद एंट्री ले सकती है OnePlus 9 के अंदर भी। और भी काफी सारी चीजें। इवन अगर हम बात करें आउट ऑफ द बॉक्स आपको सब कुछ एच डी आर में देखने को मिलेगा, यानी कि एक स्पेशल ऑटो एच डी आर का फीचर जो कि स्क्रीन पे आप कोई भी कंटेंट देख रहे हैं उसे एच डी आर के अंदर क्रिएट भी कर सकता है। इसके साथ ही बात की जाए तो बेसिकली फोन के अंदर देखा तो पिछली बार के कंपैरिजन में जो ट्रेडिशनल इंप्रूवमेंट ला सकते थे वो लाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन जो मेजर हाईलाइट रखने की कोशिश की जा रही है ना इस बार, वो है इस बार कैमरा के ऊपर, क्योंकि स्पीड एक्सपीरियंस पे तो ये लोग क्रैक कर चुके हैं, वहां पे OnePlus काफी अच्छे काम कर रही थी, लेकिन प्रॉब्लम आती है इस बार कैमरा के ऊपर। और कैमरा के ऊपर जो हाईलाइट लग रहा है, स्पेशली खुद पीट लाउ ने बोला है कि इस बार वो कैमरा हार्डवेयर के ऊपर भी काम कर रहे हो, कैमरा के सॉफ्टवेयर के ऊपर भी काम कर रहे हैं, तो आप पहले से ज़्यादा अच्छी इमेजेस जो होती हैं वो यहाँ पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये कुछ कहानी हो सकती है। प्राइसिंग वगैरह के बारे में बात की जाए, लगभग 40 से पैंतालीस हज़ार OnePlus 9 की कीमत होगी, 50, 55 या 55 से थोड़ी सी ज़्यादा, यानी कि 55,000 प्लस OnePlus 9 Pro जा सकता है, क्योंकि hassleblad के साथ आने वाला है, कहानी कुछ भी हो सकती है। इसके साथ एक और इंपॉर्टेंट बात यह कि OnePlus 9 ही थोड़ा अफोर्डेबल 37, 38 में आपको देखने को मिल सकता है स्नैपड्रैगन 870 के साथ। पहले कहा जा रहा था स्नैपड्रैगन 865 होगा, लेकिन अब देख के लग रहा है शायद इसमें स्नैपड्रैगन 870 देखने को मिल जाए। और एक और इंपॉर्टेंट बात है, अगर आप लोग सोच रहे हैं इस फोन का लॉन्च कब होगा, मिड मार्च से लेके एंड मार्च ये लॉन्च कंफर्म हो चुका है। यहाँ पे आप देखने को मिलेगा आपको OnePlus 9 Series. काफी कमाल की बात है, यानी कि लगभग डेढ़ महीने आप इंतजार कर लो, OnePlus 9 आपको देखने को मिल जाएगा। यानी कि पूरी OnePlus 9 Series बहुत ही जल्दी आपको देखने को मिलेगी मार्केट के अंदर।
फिलहाल के समय में ये जो फोन है अभी आज के समय में प्रोटोटाइप वगैरह फेज के अंदर घूम रहा है। आज के समय में काफी सारे लोग हैं इवन इंडिया के अंदर भी जिनके पास OnePlus 9 Pro पहुंच चुका है, वो प्रोटोटाइप यूज कर रहे हैं। जो लीक्स आपको देखने को मिल रहे हैं डेव टू डी वाला, जहां तक मुझे पता है चाइनीज हेडक्वार्टर होता है ना, वहां से इमेज लीक की गई है, क्योंकि वहां पे ही एक्सक्लूसिवली अवेलेबल है 9 Pro। और देखा तो जो सारे फोन्स हैं ना अभी के समय में धीरे धीरे और ज़्यादा लीक होंगे, तब इसके बारे में और ज़्यादा क्लियर इन्फॉर्मेशन आएगी और मार्च से इसके बारे में और ज़्यादा जो डिटेल इन्फॉर्मेशन होती है ना वो आपको देखने को मिलेगी। तो फिलहाल के बारे में बात करें, ये जो पिछले साल के फ़ोन्स थे ना ये वैसे ही होने वाले with minor improvement. Basically camera के अंदर इंप्रूवमेंट होगा, सॉफ्टवेयर में थोड़े बहुत चेंजेस होंगे और स्नैपड्रैगन 888 के साथ परफॉर्मेंस में यहाँ पे बूस्ट देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ बना देता है इसे। और एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे आपको डिज़ाइन में भी कुछ माइनर चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, कुछ नए कलर्स के ऑप्शंस भी देखने को मिल सकते हैं। और बात यह है कि इस पर देखना होगा कि प्राइसिंग ये लोग किस तरीके से रखते हैं, यानी कि एक्सपेक्टेड प्राइस तो मैंने आपको बता दी, लेकिन अगर इसकी प्राइसिंग अगर थोड़ी सी अगर ज़्यादा हो गई, कॉम्पिटिशन में काफ़ी सारे फ़ोन्स हैं और आने वाले समय में और भी फ़ोन्स आने वाले जो इसको किल कर सकते। तो देखते हैं आने वाले टाइम में क्या रहता है, ऑक्सीजन ओएस के अंदर क्या चीज़ें नहीं देखने को मिलती हैं और जो जनरेशनल इंप्रूवमेंट हो रहा है ना वो तो देखने को मिलेगा, लेकिन इसके अंदर और क्या चीज़ें एक्स्ट्रा देखने को मिल सकती हैं। एक और राज की बात बताऊं आपको, इस बार आपको मल्टीपल 5G बैंड्स का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा, जो इससे पहले जो OnePlus के फोन्स थे ना वो सिर्फ एन सेवेंटी एट बैंड को सपोर्ट करते थे। तो 5G कंपैटिबिलिटी के हिसाब से भी यहाँ के जो फोन्स होंगे, जो 9 सीरीज होगी, वो थोड़ी सी फ्यूचर प्रूफ आपको देखने को मिलेगी। वैसे मैं ज़्यादा एक्साइटेड हूँ OnePlus 9e के लिए। अगर ये लोग 36, 37, 38 तक भी स्नैपड्रैगन 870 चिपसेट के साथ एक अगर अच्छा फोन ले आते हैं, ये काफी जबरदस्त चीज साबित हो सकती है यहाँ पे। तो वेल ये काफी अमेजिंग बात हो जाती है OnePlus 9 Series के बारे में। वैसे क्या आप लोग इंतजार कर रहे हो OnePlus 9 Series का? ये बात मुझे नीचे कमेंट में बताना बिल्कुल भी मत भूलना। अगर वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो बिना किसी देरी के। Thank you देखने के लिए। आप सुन लो नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.